प्रश्न उन्नीस, मान ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न उन्नीस, प्रश्न उन्नीस का दस, तो प्रश्न है टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस सेक स्क्वायर साठ डिग्री माइनस कॉट स्क्वायर तीस डिग्री प्लस कॉसेक स्क्वायर तीस डिग्री। तो ये है प्रश्न, फिर से मिला लेते हैं। टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस सेक स्क्वायर साठ डिग्री माइनस कॉट स्क्वायर तीस डिग्री प्लस कॉसेक स्क्वायर तीस डिग्री। तो पहले हम देख लेते हैं इन सब का मान क्या होता है। टेन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है, सेक साठ डिग्री का मान क्या होता है। तो टेन पैंतालीस डिग्री, तो टेन पैंतालीस डिग्री बराबर एक होता है। फिर सेक साठ डिग्री, तो सेक साठ डिग्री बराबर दो होता है। और कॉट तीस डिग्री, कॉट तीस डिग्री बराबर रूट तीन होता है। और कॉसेक तीस डिग्री, कॉसेक तीस डिग्री बराबर दो होता है। तो अब सबका मान हम यहाँ पे रखेंगे तो हो जाएगा टेन पैंतालीस डिग्री, सबसे पहले रखना है टेन पैंतालीस डिग्री, तो टेन पैंतालीस डिग्री बराबर एक होता है। यहाँ पे टेन स्क्वायर है, देखिए टेन स्क्वायर यानी एक का वर्ग, तो टेन पैंतालीस डिग्री बराबर एक, लेकिन यहाँ पे टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री है इसलिए एक का वर्ग देंगे, जोड़ सेक साठ डिग्री, तो सेक साठ डिग्री का मान होता है दो, सेक साठ डिग्री का मान दो होता है, लेकिन यहाँ पे सेक स्क्वायर यानी दो का वर्ग दे देंगे, माइनस कॉट तीस डिग्री, तो कॉट तीस डिग्री का मान होता है रूट तीन, क्या होता है रूट तीन, तो कॉट स्क्वायर है इसलिए इस पे हम वर्ग देंगे, क्योंकि कॉट स्क्वायर है तो इस पे भी स्क्वायर आएगा, प्लस, अब देखिए यहाँ प्लस का चिन्ह है, कॉसेक तीस डिग्री, तो कॉसेक तीस डिग्री का मान कितना होता है दो, दो लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे कॉसेक स्क्वायर है तो इस पे भी वर्ग देंगे। अब इसको हल कर लेते हैं, तो एक का वर्ग एक होता है जोड़ दो का वर्ग चार होता है माइनस रूट तीन का वर्ग यानी रूट तीन गुना रूट तीन, तीन होता है, प्लस दो का वर्ग चार होता है। तो देखिए इसका उत्तर आ जाएगा चार चार आठ एक नौ, नौ में से तीन गया तो छः, यानी इसका उत्तर होगा छः। चार एक पाँच, पाँच में से तीन गया दो, दो और चार जोड़ेंगे तो छः। इस तरह से भी इसको जोड़ सकते हैं। प्रश्न ग्यारह, तो प्रश्न उन्नीस का ग्यारह, चार बटा टेन स्क्वायर साठ डिग्री, चार बटा टेन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस एक बटा कॉस स्क्वायर तीस डिग्री, एक बटा कॉस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री। तो ये है प्रश्न, चार बटा टेन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस एक बटा कॉस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस साइन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि टेन साठ डिग्री का मान, कॉस तीस डिग्री का मान और साइन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है। तो टेन साठ डिग्री का मान होता है रूट तीन, टेन साठ डिग्री का मान रूट तीन, कॉस तीस डिग्री, कॉस तीस डिग्री का मान रूट तीन बटा दो, साइन पैंतालीस डिग्री का मान एक बटा रूट दो। तो सबका मान हम रख देंगे यहाँ पे, तो लिखेंगे चार बटा, देखिए चार बटा टेन साठ डिग्री, तो टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है रूट तीन, तो लिखेंगे यहाँ पे रूट तीन, लेकिन टेन स्क्वायर है यानी टेन का वर्ग है तो इसका इस पे भी वर्ग दे देंगे। यहाँ लिखेंगे बराबर का चिन्ह, जोड़, यहाँ पे जोड़ का चिन्ह देंगे, एक, एक बटा कॉस तीस डिग्री का मान कितना होता है, कॉस तीस डिग्री का मान होता है रूट तीन बटा दो, ठीक है, कॉस तीस डिग्री का मान रूट तीन बटा दो, लेकिन कॉस स्क्वायर है यानी इस पे वर्ग दे देंगे। घटाव, यहाँ घटाव का चिन्ह है, साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट दो, क्या होता है एक बटा एक बटा रूट दो। अब साइन स्क्वायर है यानी इसका वर्ग, तो इस तरह से लिख लेंगे इसको। तो इसको अब हल करेंगे तो आ जाएगा चार बटा, देखिए चार बटा रूट तीन का वर्ग, तो रूट तीन का वर्ग तीन हो जाएगा, जोड़, अब देखिए एक बटा रूट तीन का वर्ग क्या होगा, तीन, दो का वर्ग चार, ठीक है, रूट तीन का वर्ग तीन, दो का वर्ग चार, यहाँ घटाव का चिन्ह देंगे, एक बटा रूट दो का वर्ग है, एक का वर्ग एक, रूट दो का वर्ग दो, तो इस तरह लिख लेंगे इसको। अब देखिए इसको हम लिख सकते हैं चार बटा तीन प्लस, अब जो यहाँ पे चार है वो इस ऊपर चला जाएगा, यानी एक के साथ गुना हो जाएगा, तो चार गुना एक चार, चार गुना एक चार, तो कितना हो जाएगा चार बटा तीन। देखिए ये जो चार है, तीन बटा चार में चार है, वो चार एक के साथ गुना हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हर है और ये अंश है, तो हर और अंश गुना हो जाता है, ठीक है। दूसरा भिन्न का यहाँ पे ये दूसरा भिन्न है, ये दूसरा भिन्न है, माइनस एक बटा दो, तो कितना आ गया। अब तीन और दो का, तीन तीन दो का लघुत्तम क्या हो जाएगा, छः, तीन दूना छः, तो तीन दूना छः तो चार दूना आठ लिखेंगे यहाँ पे, तीन दूना छः तो चार दूना आठ, माइनस, माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे, दो तिया छः तो तीन गुना एक तीन, देखिए दो तिया छः तो तीन गुना एक तीन लिखेंगे, यानी कितना आ गया, तो आठ आठ सोलह, सोलह में से तीन गया तो तेरह, यानी तेरह बटा छः क्या आ गया, तेरह बटा छः। अब तेरह बटा छः को भाग देंगे, यानी तेरह को छः से भाग देंगे तो छः दूना बारह, तेरह में से बारह गया तो एक, एक हो जाएगा शेषफल, एक क्या हो जाएगा शेषफल, और छः को यहाँ पे लिख देंगे, यानी इसका उत्तर होगा दो पूर्णांक एक बटा छः, दो पूर्णांक एक बटा छः।